Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Sitting Arrangement और Puzzle. ठीक है, Sitting Arrangement और Puzzle लगभग एक जैसा रहता है। ठीक है, Sitting Arrangement और Puzzle एग्ज़ाम में हमेशा पूछा जाता है। फिर वो बात हो बैंक के एग्ज़ाम की बात करूँ तो फिर वो बात हो प्री की या फिर बात हो मेंस की। ठीक है, प्री में हमेशा ये कितने मार्क्स का पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन पाँच मार्क्स का रहता है और इससे टोटल कितने क्वेश्चन आते हैं, तीन से चार क्वेश्चन। मतलब ये कितने मार्क्स का पूछा जाता है, पंद्रह से बीस मार्क्स का। ठीक है, कितने मार्क्स का पूछा जाता है, पंद्रह से बीस मार्क्स का। वैसे ही मेंस में भी होता है, मेंस में तो Puzzle और Sitting Arrangement की भरमार रहती है। ठीक है, ये भी बहुत सारे मार्क्स के पूछे जाते हैं। ठीक है, उसमें भी चार से पाँच आपको ये देखने को मिलते हैं। ठीक है, इसमें थोड़ा हाई लेवल रहता है, इसमें थोड़ा प्री के लायक लेवल रहता है, थोड़ा सा इससे लेवल क्या रहता है, थोड़ा डाउन रहता है। ठीक है, मेंस में हाई लेवल का पूछा जाता है और इसमें क्या पूछा जाएगा, सिंपल सी पूछी जाएगी। ठीक है, अब बात करूं अगर मैं Sitting Arrangement और Puzzle की, थोड़ा बहुत माइनर सा डिफरेंस रहता है इसमें। ठीक है, Sitting Arrangement क्या रहता है, आपको एक सर्कल दे दिया जाएगा। ठीक है, ऐसे सर्कल दे दिया जाएगा, इसमें आप लोग को बोल दिया जाएगा पाँच लोग बैठे हैं, सात लोग बैठे हैं, आठ लोग बैठे हैं, मैक्सिमम एट पर्सन का पूछा जाता है। ठीक है, सर्कल वाला आ जाता है एक, एक कौन सा आ जाता है, स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, एक स्क्वायर रहता है, ये सर्कल है, इसमें कोई कोई बैठा है। ठीक है, ये स्क्वायर में कोई बैठा है, रेक्टेंगल में कोई बैठा है, ठीक है, ट्रायंगल में कोई बैठा है, एक सिंगल रो है इसमें कोई बैठा है, ये डबल रो आ गई, इन दोनों में कोई बैठा है। ठीक है, ऐसा पूछा जाता है। और क्या पूछ सकता है, अगर मैं Puzzle की बात करूं तो ये सर्कल रहेगा, इससे रिलेटेड क्या रहेगा, कुछ अदर इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, इससे रिलेटेड मान लो ब्लड रिलेशन दे दिया गया। ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, हमारा Puzzle आ जाता है। ठीक है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन जब दे दी जाती है तो वो क्या रहता है, हमारा Puzzle में आ जाता है। ठीक है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन के साथ क्या रहता है, कुछ दूसरा भी इसके साथ हमें सॉल्व करना पड़ता है। ठीक है, वो क्या रहता है, हमारा Puzzle रहता है। ठीक है, इतनी बातें आई समझ में। और Puzzle में क्या क्या रहता है, एक क्लासिफिकेशन टाइप का आ जाता है, वो हम सॉल्व करना सीखेंगे। ठीक है, और क्या आ सकता है, और क्या आ सकता है, क्लासिफिकेशन वाला आ जाता है, ब्लड रिलेशन Puzzle आ जाती है। एक मैंने बोला था आप लोग को ब्लड रिलेशन वाले चैप्टर में कि मैं इसको क्या करूँगी, Puzzle वाले चैप्टर में सॉल्व कराऊंगी। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। और एक कौन सा रहता है, हाइट और वेट से रिलेटेड रहता है। ठीक है, ये भी मैंने आप लोग को बताया था ऑर्डर और रैंकिंग वाले में कि हम इससे भी क्या करेंगे, Puzzle वाले चैप्टर में सॉल्व करेंगे। ठीक है, इसको भी हम सीखेंगे। बॉक्स वाले आ जाते हैं। ठीक है, फ्लोर वाला आ जाता है, फ्लोर रहता है उसमें फ्लैट रहते हैं। ठीक है, और एक बॉक्स वाला आ जाता है। ऐसे बहुत सारे रहते हैं। हम क्या करेंगे, एक एक करके एक एक पार्ट को कंप्लीट करते जाएंगे। ठीक है, आप इसके नोट्स बना लीजिएगा और इसको क्या कीजिएगा, लिख लिख के कॉपी में रख लीजिएगा, ठीक है। अगर मैं बात करूँ आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, सर्कल वाले, ठीक है। सर्कल वाला आज हम पढ़ेंगे। सर्कल वाले जब हम पढ़ेंगे तो सर्कल वाले में क्या रहता है, सर्कल वाले में एक सर्कल रहेगा, ठीक है। मान लो इसमें कोई आठ व्यक्ति बैठे हुए हैं, हो सकता है कि सभी क्या हो, सर्कल में ये केंद्र रहता है, इसकी तरफ फेस करे हुए हो, ठीक है। हो सकता है इन लोग क्या हैं, केंद्र के बाहर की तरफ मतलब आउटसाइड देख रहे हो, ठीक है। हो सकता है अंदर देख रहे हो, हो सकता है बाहर देख रहे हो। और क्या हो सकता है, हो सकता है कि कुछ लोग अंदर देख रहे हैं, कुछ लोग बाहर देख रहे हैं, ठीक है, ऐसे हो सकता है। तो हम एक एक करके कंप्लीट करेंगे आपका ये वाला सर्कल बेस्ड वाले को क्वेश्चन को, ठीक है। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, इनसाइड वाला पढ़ेंगे, ठीक है। आज हम क्या पढ़ेंगे, इनसाइड वाला। अब इनसाइड क्या होता है, सर्कल है, उसमें कोई व्यक्ति बैठे हुए हैं, ये केंद्र है हमारा। इनसाइड मतलब सब क्या है, अंदर की ओर देख रहे हैं, ठीक है, अंदर की ओर देख रहे हैं। अब इसमें क्या क्या पूछा जा सकता है, इनसाइड पूछा जाता है सर्कल में, आउटसाइड पूछा जाता है सर्कल में, और दोनों का मिक्सचर पूछा जाता है, ठीक है। इनसाइड मतलब सेंटर की ओर फेस है, ठीक है। आउटसाइड मतलब सेंटर के बाहर की ओर फेस है, और इनसाइड आउटसाइड मतलब कोई बाहर है और कोई अंदर है, ठीक है, ऐसा रहता है इसमें। अब मैं बात करूँ, जब भी हम सर्कल का बनाएंगे, हम ऐसे बना के कभी भी ऐसे व्यक्तियों को नहीं बैठाएंगे, ठीक है। हम ऐसे कभी भी नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, आठ इंसान अगर बोला उसने आठ व्यक्ति हैं, तो हम क्या करेंगे, सीधे सीधे ऐसे बना लेंगे, ठीक है। ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ, ठीक है। ऐसे आठ व्यक्ति बैठे रहेंगे। इतनी बातें समझ में आई। अभी क्या करेंगे, ये आठ व्यक्ति बैठे हैं, ये हमारा केंद्र है, ठीक है। अब मैंने बोला इनसाइड फेस करे हुए हैं, ठीक है। इनसाइड है मतलब सर्कल की तरफ फेस है, मतलब क्या करेंगे, हम हमेशा लेंगे नीचे से, वो भी इनसाइड मतलब फेस कहाँ है, केंद्र की तरफ है, ठीक है। अगर मैंने बोला आउटसाइड है, तब हम क्या करेंगे, हमेशा उसे लेंगे ऊपर की तरफ, ठीक है। यहाँ पे कोई आउटसाइडर है, यहाँ पे कोई इनसाइडर है, ठीक है, ऐसा लेंगे। जब भी इनसाइड बोलेगा हम यहाँ से स्टार्ट कर देंगे, जब भी आउटसाइड बोलेगा हम यहाँ से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। और क्या रहता है, आप स्टार्ट कहीं से भी कर सकते हैं, बट यहाँ से स्टार्ट करने से क्या रहता है, जल्दी जल्दी हमारा सॉल्व हो जाता है, इसमें ज़्यादा ईजी रहता है, ठीक है। ये समझ लो कि यहाँ से सॉल्व करते हैं, बाकी आप कहीं से भी बैठा सकते हैं, आपका मन, पर मैं हमेशा यहीं से ही स्टार्ट करती हूँ, ठीक है। अब क्या देखते हैं, जब भी ये इनसाइड है, ये इनसाइड हुआ हमारा यहाँ पे, ठीक है। तो अगर ये इनसाइड है तो इस साइड इसका क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पे बैठी हूँ, आप यहाँ पे बैठे हैं, आपका ये क्या हो गया राइट साइड, आपका ये क्या हो गया लेफ्ट साइड, ठीक है। ऐसे राइट जाएगा और ऐसे लेफ्ट जाएगा। इतनी बातें समझ में आई। अब क्या रहता है, आउटसाइड की बात करूँ मैं, यहाँ पे कोई आउटसाइडर बैठा हुआ है, ठीक है।
ये मेरा क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं बैठी हूँ तो इस साइड मेरा क्या हो जाएगा, राइट, इस साइड मेरा क्या हो जाएगा, लेफ्ट, लेफ्ट जाएगा ऐसे, राइट जाएगा ऐसे, ठीक है। इतनी बातें समझ में क्यों ऐसा जाएगा, क्योंकि ये क्या है बाहर। आप अपने आप को यहाँ पे बैठा के देखिए, आपका फेस इस तरफ है तो ये राइट हो गया, ये लेफ्ट हो गया। आप अगर सेंटर की ओर देख रहे हैं, ये सेंटर है, ये सेंटर से बाहर था, ये सेंटर के अंदर है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम बैठे हुए हैं, केंद्र की तरफ मुख है, ये हमारा क्या हो गया राइट साइड, और ये हमारा क्या हो गया लेफ्ट साइड, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई। अब बात करूँ अगर मैं बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं, मान लो ये ए है, ये बी है, ठीक है। ए और बीच में तीन व्यक्ति बैठे हैं बोलने से क्या आ जाएगा, एक दो तीन व्यक्ति, ठीक है। अब मैंने बोला ए और सी में केवल एक व्यक्ति बैठा है, ए और सी में एक व्यक्ति, ए और सी में एक व्यक्ति, कहीं भी हो सकता है। मैंने बोल दिया ए और सी के बीच में एक व्यक्ति बैठा है राइट साइड पे, तो इस तरफ आ जाएगा। मैं अगर सेंटर की तरफ फेस है तो ठीक है। मैंने बोल दिया ए और सी में एक व्यक्ति बैठा है लेफ्ट साइड पे, ठीक है, तो एक व्यक्ति हो गया। इतनी बातें समझ में आ गई। अब क्या करते हैं हम, ये बातें समझ में आई। अब एक कॉन्सेप्ट निकल कर आता है, उसका नाम है हु और एंड, ठीक है। अगर कहीं पे लिखा हुआ है A is second left of B, who is ऐसा लिखा हुआ समझ लो, तो ये हु किसके लिए यूज़ हुआ, बी के लिए, ठीक है। ये मैंने पहले भी बता रखा है आप लोग को मेरी पुराने वीडियोस में, ठीक है, जब ने हमने हु और एंड का कॉन्सेप्ट सीखा था। अगर यहीं पे लिखा रहता एंड, तो एंड किसके लिए यूज़ हो जाता, ए के लिए, ठीक है। और अगर यहाँ पे कुछ भी ना लिखा हो, डायरेक्ट यहाँ पे ईज करके दिया हो या फिर कुछ भी लिखा हो, तो हम क्या बोलेंगे इसे, किसके लिए यूज़ हुआ ये, ए के लिए, ठीक है। मतलब अगर हु वगैरह दिख गया तो वो किसके लिए यूज़ हुआ है, इसके जस्ट सामने वाले के लिए। और हु नहीं है, एंड है, या फिर और कुछ भी लिखा हुआ है या फिर कुछ भी ना लिखा हुआ है, तो वो उसके पहले वाले के लिए, ए के लिए यूज़ हुआ है। इतनी बातें आ गई समझ में। अब मैंने बोला A is opposite of B, ठीक है, मैंने बोला A is opposite of B, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए बी के विपरीत बैठे हैं, मतलब अगर ए मान लो यहाँ पे बैठा है तो बी कहाँ होगा, यहाँ पे। ए अगर यहाँ पे है तो बी यहाँ पे, ए यहाँ पे तो बी यहाँ पे, ए यहाँ पे तो बी यहाँ पे, ठीक है। अपोजिट मतलब क्या रहता है, आमने और सामने, ठीक है। मैंने अपोजिट बोला, अगर बोल देगा अपोजिट फेस किए हुए हैं, मतलब अगर एक सेंटर देख रहा है, ए क्या है, ए सेंटर की तरफ देख रहा है, तो अपोजिट में क्या रहेगा, बी मान लो यहाँ पे, तो अपोजिट में क्या रहेगा, बी क्या है, बाहर की तरफ है, ठीक है। अपोजिट और अपोजिट फेस में यही अंतर होता है, फेस में उनका डायरेक्शन दिया रहता है, सेंटर पे है कि आउटसाइड पे है, ठीक है। अब इनसाइड पे है कि आउटसाइड पे है, सेंटर पे। और अगर अपोजिट अपोजिट और ये अपोजिट फेस, ठीक है। अपोजिट दिया रहेगा मतलब क्या है, ये दोनों आमने सामने बैठे हैं, ठीक है। अगर अपोजिट फेस दे देगा मतलब क्या है, सेंटर इन साइड पे है या आउटसाइड पे है, ठीक है। अपोजिट फेस मतलब अगर एक इन साइड पे किया हुआ है तो दूसरा आउटसाइड रहेगा, और अपोजिट मतलब एक दूसरे के आमने सामने, ठीक है। इतनी बातें समझ में आ गई। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। मैंने बेसिक बातें बिल्कुल आप लोगों को बता दी है। अब चलते हैं हम हमारे क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन ये रहा, मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों पे लिखा हुआ है, आप लोग को जिस लैंग्वेज पे समझ आए आप उस पर सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम इंग्लिश से पढ़ेंगे और क्या करेंगे, मैं आप लोग को इसको हिंदी में बोल के समझाऊंगी, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, एट फ्रेंड्स। अब कितने व्यक्ति है, आठ व्यक्ति। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऐसे आठ व्यक्ति का बना लेंगे, ठीक है। ये आठ व्यक्ति, मैं सर्कल नहीं बनाऊंगी, मैं हमेशा क्या करूंगी, ऐसे ही बनाऊंगी, ठीक है। आठ व्यक्ति मैंने बना लिया, कौन कौन से, P Q R S T U V W, इसे हमें लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने बोला, क्या बोला मैंने, sitting around a circular table, ठीक है भैया, सर्कल में बैठे हैं। फेसिंग कहाँ है, फेसिंग टू दी सेंटर, मतलब सब क्या है, केंद्र की ओर देख रहे हैं, ठीक है। सब क्या है, केंद्र की ओर देख रहे हैं। मैंने कर लिया ये इनसाइड का, ठीक है, मतलब सबका फेस ऐसा ही है। अभी क्या बोल रहा है, W sit second to the T, ठीक है। डब्लू क्या है, टी से क्या है, सेकंड है, ठीक है। मतलब डब्लू अगर यहाँ पे है तो टी एक और ये दूसरा टी, ठीक है। टी से दूसरे पे है मतलब टी से डब्लू है। डब्लू क्या बोल रहा है, W sit second to the T, ठीक है। टी के सेकंड से कौन है, डब्लू है। इसे आप लोग ऐसे लिख लीजिए, ठीक है, ऐसे जल्दी समझ आएगा। ये बना हुआ है, हमने क्या किया, क्या बोला इसने, W sit second to the T, T के सेकंड पे डब्लू है, मतलब एक ये रहा ये डब्लू, एक ये रहा ये एक डब्लू। हमें पता है क्या नहीं, तो हम क्या करेंगे, इसे स्किप कर देंगे, ठीक है। हम क्या करेंगे, इसे स्किप कर देंगे। ये लिख के देखा, मैंने क्या लिखा, W sit second to the T, ये मैंने लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, नेबर ऑफ आर, तो यहाँ पे हु दिख रहा है क्या, नहीं, तो ये किसके लिए यूज़ हुआ है, डब्लू के लिए। डब्लू किसका नेबर है, आर का, मतलब डब्लू अगर यहाँ पे तो आर इसका पड़ोसी होगा, डब्लू अगर यहाँ पे तो आर इसका पड़ोसी होगा, ठीक है। ये बात पता चल गई। अब क्या बोल रहा है, P is neighbour of U, P क्या है, किसका नेबर है, पी यू का नेबर है, ठीक है भैया। पी किसका नेबर है, यू का नेबर है, मतलब पी यहाँ पे तो यू यहाँ पे, पी यहाँ पे तो यू यहाँ पे, इससे क्या है, लगा हुआ है बिल्कुल, ठीक है। इतनी बातें समझ में। अब क्या बोल रहा है, R sit second to the Q, R क्या है, सेकंड है किसके, क्यू के, ठीक है भैया। और क्या बोल रहा है, who is not neighbour of S, Q क्या है, नेबर नहीं है किसका, एस का, ठीक है।
और वी का। ठीक है, क्या बोल रहा है, Q is Q who is not neighbour of S. W H O who किसके लिए यूज़ हुआ है, क्यू के लिए। क्यू नेबर नहीं किसका, एस और वी का। यहाँ तक की बातें समझ में आई। अभी क्या बोल रहा है, you sit third right of V. अब इससे आगे मैं मुझे इसके लिखने की ज़रूरत है क्या, नहीं। क्यों नहीं लिखना है, क्योंकि यहाँ पे तो पता चल गया मुझे कि यू कहाँ बैठा हुआ है, थर्ड राइट पे है किसके, वी के। ठीक है, वी के थर्ड राइट पे, वी सेंटर की तरफ फेस है, वी मैंने यहाँ पे लिख लिया, वी का थर्ड राइट, मेरा थर्ड राइट, एक दो और ये तीन। यू कहाँ पे आ गया, यहाँ पे आ गया। ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई। वी के थर्ड राइट पे कौन है, यू है। ठीक है, you sit third to the right of V, V के थर्ड राइट पे यू बैठा हुआ है। एंड, अब एंड किसके लिए यूज़ हो गया, यू के लिए। और क्या बोल रहा है, यू क्या है, थर्ड टू दी क्यू है। ठीक है, यू क्या है, थर्ड है क्यू के। ठीक है, अब क्यू के थर्ड पे यू है, मतलब यू और क्यू में ये रहा यू और क्यू लेना थर्ड पे, तो एक दो तीन क्यू आ सकता है क्या, बिल्कुल नहीं आ सकता। अब हम क्या करेंगे, एक दो तीन क्यू आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। ठीक है, ये समझ में आया कैसे आया, क्यू इधर क्यों नहीं लिखा हमने, यहाँ पे क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पे वी ऑलरेडी बैठा हुआ है, तो क्यू के इस तरफ तीसरे नंबर पे क्यू नहीं आ सकता, यू के इस तरफ तीसरे नंबर पे क्यू नहीं आ सकता, यू के इस साइड पे तीसरे नंबर पे क्यू आ सकता है। ठीक है, ये लिख लिया। अब मैं क्या देख सकती हूँ, अब मुझे कुछ ऐसा देखना है क्यू यू वी से रिलेटेड जो मुझे मिल जाए। ठीक है, अब क्या दिख रहा है मुझे, पी नेबर है यू का, पी यहाँ भी आ सकता है, पी यहाँ भी आ सकता है, हमें पता है क्या, नहीं पता। ठीक है भैया, ये हो गया। और क्या बोल रहे हैं, क्यू के सेकंड पे आर है, क्यू के एक दो सेकंड पे आर आ सकता है, नहीं, क्यू के एक दो सेकंड पे आर आएगा, बिल्कुल आर आ गया। तो अब पी के लिए क्या बचा, यही प्लेस बचा, मतलब ये दोनों भी फिक्स हो गए। ठीक है, R U P Q V fix हो चुके हैं। ठीक है, इतनी बातें समझ में। अब क्या बोल रहा है, क्यू नेबर नहीं है एस का और वी का। अब वी तो यहाँ पे है, तो क्यू वी का नेबर है क्या, नहीं, वी का नेबर नहीं है। अब क्यू नेबर नहीं है एस का, मतलब एस यहाँ पे भी नहीं आएगा, एस यहाँ पे भी नहीं आएगा, तो एस कहाँ पे आएगा, एस के लिए एक ही जगह बची है और वो भी ये। ठीक है, इतनी बातें समझ में आ गई, ये भी हो गया। अब क्या बोल रहा है, डब्लू नेबर है आर का, मतलब डब्लू किसका नेबर आ गया, आर का। ठीक है भैया, और टी के सेकंड पे डब्लू है, मतलब टी के लिए एक ही जगह बची, ये इसके एक दो पे डब्लू है। तो मुझे क्या मिला यहाँ पे, मुझे ये अरेंजमेंट मिल चुकी है। ठीक है, R U P S V T Q W. ठीक है, अब इसमें क्वेश्चन किस तरीके से पूछेगा, क्वेश्चन क्या पूछ सकता है आप लोग ये बताइए, आर और एस के बीच में कितने लोग बैठे हैं। ठीक है, तो मिनिमम दो लोग बैठे हैं, मैक्सिमम एक, मिनिमम दो लोग बैठे हैं, मैक्सिमम एक दो तीन चार लोग बैठे हैं। ठीक है, आर आर सेंटर की तरफ फेस है, इसका भी सभी का सेंटर की तरफ है, तो मैंने बोल दिया आर के राइट साइड से आर और टी में कितने लोग बैठे हैं, तो आर का राइट साइड किधर आ जाएगा, आर का राइट साइड आ गया इधर। आर और टी में कितने लोग बैठे हैं, एक और दो, तो आंसर कितना हो जाएगा, दो। ठीक है, ऐसा कुछ भी क्वेश्चन वो पूछ सकता है। इतनी बातें आई समझ में। और ऐसा पूछ लेगा पी का नेबर कौन सा है, तो आप बोलेंगे यू और एस। ठीक है, जिस भी ऑप्शन पे यू और एस दिख गया वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, इतनी बातें समझ में आई, यस और नॉट आ गई बिल्कुल। ठीक है, कैसी आई, हमने इसको सॉल्व करके सीख लिया। ठीक है, क्वेश्चन आप लोगों ने देख लिया। ठीक है, पहला क्वेश्चन हम लोगों ने क्या किया, सॉल्व कर लिया। ठीक है, इससे आप लोगों को सर्कल वाला, इनसाइड वाला समझ में आया। ठीक है, अब मैं क्या करती हूँ, एक क्वेश्चन दिखाती हूँ, वो आप लोगों का क्या रहेगा, होमवर्क रहेगा। ठीक है, आप लोग उसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा घर पे। मैं कल आऊँगी तो कल क्लास में हम क्या करेंगे, इसी जो होमवर्क है उसको हम सॉल्व करके दिखाऊंगी। ठीक है, इसको मैं क्या करूँगी, आप लोग को सॉल्व करके दिखाऊंगी जो होमवर्क होगा मेरा। ठीक है, हम यहाँ पे क्लास को एंड अप करते हैं। ठीक है, मैं आप लोग को होमवर्क देती हूँ। ये रहा होमवर्क अपना हिंदी पे। ठीक है, ये हिंदी पे लिखा हुआ है, आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। ठीक है, अब चलते हैं हम इंग्लिश पे। ठीक है, ये रहा आप लोगों का इंग्लिश पे। ठीक है, इसे भी आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। ठीक है, कल मैं आऊँगी तो मैं क्या करूँगी, कल इस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाऊंगी। ठीक है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाऊंगी मैं कल, और फिर हम क्या करेंगे, आउटसाइड वाला क्वेश्चन को पढ़ेंगे। ठीक है, इनसाइड वाला ये क्वेश्चन करा के दिखाऊंगी, आप इसको घर में सॉल्व करने की कोशिश करना। ठीक है, फिर कल मैं जब कराऊंगी तो आप चेक कीजिएगा कि आपका ये सही है या गलत है। ठीक है, तो चलिए सेशन को एंड अप करते हैं यहाँ पे। मुझे उम्मीद है कि मैं जो ये वीडियो बना रही हूँ वो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा। अगर हेल्पफुल है तो प्लीज़ मैक्सिमम शेयर कीजिएगा और जितना हो सके उतने लोगों को जोड़ने की कोशिश कीजिएगा हमारे साथ। ठीक है, तो चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.